Welcome dear students, unique rankers में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। मैं राहुल आप सभी का इस वीडियो के अंदर स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को पता है कि JoSAA 2020 Round 1 का सीट एलोकेशन का रिजल्ट है वो आज की डेट में अनाउंसमेंट है वो हो गया है और आप सभी ने अपना रिजल्ट है वो चेक वो कर लिया होगा। तो जिन स्टूडेंट्स को अपना रिजल्ट है वो मिल गया होगा, मतलब जिन स्टूडेंट्स को सीट एलोकेशन वो हो गई है, तो उन सभी स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट है। और बाकी जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनको अभी तक सीट अलॉटमेंट्स नहीं हुई है तो वो थोड़ा इंतजार कर ले और उनका भी अभी सीट एलोकेशन से वो हो जाएगी। अभी हमारे पास राउंड बचे हैं, राउंड 6 तक हमारी काउंसलिंग वो चलने वाली है, तो थोड़ा वेट कीजिए, शायद आपको भी वहाँ पे किसी कॉलेज के अंदर जो आपका पसंदीदा कॉलेज है उसके अंदर आपको सीट एलोकेशन से वो हो जाए। अब यहाँ पे सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात तो यही आती है, जो सबसे ज़्यादा डाउट्स है वो पूछा जा रहा है कि सर हमें सीट एलोकेशन हो गई है, अभी हमें कॉलेज जो एक्सेप्ट करना है तो हमें क्या क्या चीज़ें स्टेप्स है वो फॉलो करनी पड़ेगी। तो सबसे पहला डाउट्स तो यही आ रहा है कि सर क्या हमें वो जो फीस पेमेंट्स है वो हर बार करनी पड़ेगी, जैसे Round 1 के अंदर सीट एलोकेशन कॉलेज जो सीट है वो हमें अलॉटमेंट्स हो रही है, तो उसके बाद अगर जैसे कि हम उसको फ्रीज या फ्लोट करते हैं तो राउंड 2 के अंदर अगर हम जाएंगे तो वहाँ पे भी हमें क्या दोबारा से फीस है वो पेमेंट करनी पड़ेगी, या फिर डॉक्यूमेंट्स रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के आ रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स अब कौन कौन से अपलोड करने हैं और कैसे अपलोड करने हैं, तो उससे रिगार्डिंग भी काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के डाउट्स है वो आ रहे हैं। तो सारे डाउट्स मैं इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा। तो चलो शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को बिना किसी देरी के। इसी तरीके की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे आपको मिलती रहती है, तो आपको हमारा चैनल वो सब्सक्राइब कर ही लेना चाहिए क्योंकि आपको इसी इन्फॉर्मेशन की जरूरत है। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात तो यही आती है कि जो आपको Fee Payment करनी है वो आपको सिर्फ एक बार करनी है कि फॉर एग्जाम्पल हमें Round 1 के अंदर सीट अलॉटमेंट से वो हो जाती है। Round 1 के अंदर जैसे ही हमें सीट अलॉटमेंट, अलॉटमेंट्स होगी उसके बाद हमें ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पे फ्रीज करने का, फ्लोट करने का एंड then स्लाइड करने का। अगर आप फ्रीज करते हो तो आपकी सीट है वो एक्सेप्ट हो जाएगी, उसके बाद तो कोई चांस बनता नहीं है कि आप राउंड 2 के अंदर जाएंगे। ठीक है, लेकिन उसके बाद दो ऑप्शन बचते हैं जो है कि फ्लोट और स्लाइड। अगर आप फ्लोट एंड स्लाइड आप ऑप्शन सिलेक्ट करते हो जिसकी वजह से आपका राउंड 2 के अंदर दूसरा कॉलेज या दूसरी ब्रांच आपको मिल जाएगी, तब आपको Fee Payment दोबारा से करनी पड़ेगी या नहीं करनी पड़ेगी। तो यही डाउट था ना आपका, तो ये मैं क्लियर कर देता हूँ। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको दोबारा से फीस पेमेंट्स नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, आपको कोई भी फीस दोबारा से पेमेंट्स नहीं करनी है। अगर आपने किसी भी एक राउंड के अंदर आपने फीस पेमेंट्स कर दी है, उसके बाद अगर आपको दूसरे राउंड के अंदर आपको सीट एलोकेशन होती है तो आपको कोई भी फीस पेमेंट्स नहीं करनी है, वही फीस आपकी ट्रांसफ़र हो जाएगी दूसरे राउंड में। ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक बात और आती है कि अगर आप फ्रीज, फ्लोज और स्लाइड ऑप्शन सिलेक्ट करते हो या फिर आप कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट नहीं करते, आप सीधा डायरेक्ट विड्रॉ करते हैं, एक बार Fee Payment करने के बाद आप राउंड 2 के अंदर विड्रॉ करेंगे तो आपके 2000 रुपीज़ डिडक्ट होके बाकी जितने भी जो आपकी पेमेंट्स होगी वो आपको रिफंड वो हो जाएगी। तो यहाँ पे जो आप फीस, जो यहाँ पे जो आप सीट एक्सेप्टेशन फीस पे कर रहे हो वो रिफंडेबल भी है, लेकिन उसमें से कुछ डिडक्ट होके फिर ही आपको रिफंड होगी। ठीक है, तो ये तो अलग बात थी। अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स का ये भी डाउट्स है कि हमें पेमेंट्स करनी कैसे। ठीक है, मैं इसके बारे में पहले बहुत बार बता चुका हूँ आप सभी को, आई होप मैं ये समझता हूँ कि आप सभी को नहीं पता, तो आप अपने पेरेंट्स से पूछ लीजिए या फिर किसी ऐसे क्लिक से पूछ लीजिए जिनको पेमेंट्स के बारे में पता हो, ठीक है। तो क्या होता है कि आप पेमेंट्स वो कर सकते हो credit card, debit card, online, आप कोई भी बैंक से पेमेंट्स कर सकते हो, ठीक है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको सिर्फ एसबीआई से करना है या फिर एचडीएफसी से करना है। आपके पास जो आपका बैंक है आप उससे पेमेंट्स है वो कर सकते हो। Credit, debit, online payments, online net pay net payments होती है वो भी आप कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें जो भी प्रोसेस है आप उनके थ्रू आप पेमेंट्स है वो कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आप पेमेंट्स करने के लिए आपको सारे ऑप्शन है वो मिल जाएंगे जब आप पेमेंट्स करने जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा Document Upload, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो फिजिकल रिपोर्टिंग है वो नहीं करनी है अभी, ठीक है। फिजिकल रिपोर्टिंग आपको राउंड सिक्स में करनी पड़ेगी, राउंड सिक्स के बाद होगी आपकी फिजिकल रिपोर्टिंग। जब जब सभी स्टूडेंट्स है वो सीट एलोकेशन वो कर लेंगे और उसके बाद उनको फिजिकल रिपोर्टिंग करनी होगी वहाँ पे जाके, ठीक है। उससे पहले आपको कोई भी नहीं करनी है, बस आपको अपने डॉक्यूमेंट्स है वो ऑनलाइन अपलोड करने हैं। लेकिन कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। अब आप सभी इसका यही डाउट्स आ रहा है कि सर ये आप फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड के बारे में नहीं बता पा रहे, बता रहे हो, ठीक है, क्योंकि हमें ये समझ में नहीं आ रहा। तो मैंने सोचा कि इसके बारे में मैंने पहले भी काफ़ी बार वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने सेपरेट वीडियो नहीं बनाई थी, मैंने सभी पॉइंट्स अब उसमें क्लियर कर दिए थे। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि इसके लिए रिगार्डिंग एक सेपरेट वीडियो मैं आप सभी के लिए लेके आऊँगा। तो मैं कोशिश करूँगा कि अभी इस वीडियो के बाद जस्ट वो वीडियो भी आपको मिल जाएगी, तो वो वीडियो भी आप जरूर देखना। तो इसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको वो वीडियो भी मिल जाए, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रिगार्डिंग, यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सारे डॉक्यूमेंट्स है उनकी स्कैन कॉपी निकालनी है, पीडीएफ बना के आपको वो अपलोड करने हैं, ठीक है। ये भी स्टूडेंट्स का डाउट था कि सर जो हमें डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं वो किस वेरिएंट में करने हैं, ठीक है। जो आप जो आप डॉक्यूमेंट्स होंगे वो सारे आपको पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्लास टेंथ की मार्कशीट, सर्टिफिकेट जो भी आधार कार्ड है, डेट ऑफ बर्थ के रिगार्डिंग, और क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, ठीक है, क्वालिफाइड एग्जामिनेशन, ठीक है, आपको ये अपलोड करना है। उसके बाद आता है आपका category certificate, S C, S T, O B C, N C L वालों का डायरेक्ट सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। ओबीसी एनसीएल वाले जो भी जनरल ईडब्ल्यूएस वाले, इनको अपना जो सर्टिफिकेट है वो बनवाना पड़ेगा। और यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया है कि जो आपका सर्टिफिकेट है वो इशू होना चाहिए अप्रैल एक 2020 के बाद का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और इसके रिगार्डिंग मैंने काफ़ी टाइम पहले ही आपको बता दिया था कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने तैयार करके रखने हैं और आपको अभी जब काउंसलिंग है अभी आपको इनको अपलोड भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक बात मैं बताना भूल गया आप सभी को, शेड्यूल के अंदर एक चीज़ मैं आपको सभी को सबसे पहले बतानी चाहिए थी एक्चुअली, लेकिन मैं अभी भी बता देता हूँ, आप सभी सोच आप देख ही रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं, आपको 17 तारीख से लेके 19 तारीख तक का आपके पास टाइम है। तो मतलब 17 तारीख से लेके 19 तारीख तक का आपके पास टाइम है। तो इसके बीच में ही आप अपने जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है या फिर जो Fee Payment है वो कर सकते हो। तो 17, 18, 19, ठीक है, 3 दिन है आपके पास। I hope आप सभी अपनी पेमेंट्स कर लेंगे। जिन जिन स्टूडेंट्स को जो सीट अलोकेशन हुई है, ठीक है। और एक बात और आप सभी को बता दूं कि आपको जैसे कि Round 1 के अंदर जिन जिन स्टूडेंट्स को सीट अलॉटमेंट्स हुई है, अगर वो सोच रहे हैं कि हम यहाँ पे ना तो Fee Payments करेंगे ना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, आ, मतलब कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है, सीट अलॉटमेंट्स हो गई है तो अब ठीक है हम राउंड 2 का इंतजार करेंगे, तो ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। अगर आप ऐसे करोगे तो आपको JoSAA से बाहर निकाल दिया जाएगा, मतलब काउंसलिंग से आपको बाहर निकाल दिया जाएगा। बस आपको अगर आपको सीट अलॉटमेंट हो गई है तो एक बार स्लाइड या फ्रीज ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए, Fee Payment कर दीजिए, डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दीजिए, ये आपको करना कंपलसरी है, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको JoSAA राउंड counseling से बाहर निकाल दिया जाएगा, ठीक है। और अगर विड्रॉ करना है तो आप राउंड 2 के अंदर जाके विड्रॉ कर सकते हो, लेकिन आपको एक बार सीट को एक्सेप्ट वो करना ही पड़ेगा, सारी चीज़ें आपको करनी ही पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे सर्टिफिकेट, हमने कैटेगरी सर्टिफिकेट्स के बारे में आपको बता दिया है, तो जो 1 अप्रैल 2020 से पहले के सर्टिफिकेट्स होने चाहिए, ठीक है। और एक बात और, जो P W, P W D वाले स्टूडेंट्स पूछ रहे थे तो उनका सर्टिफिकेट्स है, उन, जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स है उनको अपलोड करना है, ठीक है। और जितने भी आप डॉक्यूमेंट्स देख रहे हो उनके सारे ओरिजिनल कॉपी आपको वो करनी है, आपको सबमिट करनी है, ठीक है। और इनकी भी कोई आप जैसे पहले से फोटोकॉपी करा के रख रखी है उसकी अगर आप स्कैन करा के अपलोड करोगे तो वो मान्य नहीं जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्रॉस बैंक चेक कॉपी, ये भी आपको करनी है। आपकी जो बैंक कॉपी है उसकी भी एक फोटो कॉपी, जो फ्रंट पेज होता है ना, आपने अगर आपका बैंक अकाउंट है आपका या आपके फैमिली मेम्बर्स का, तो उसका जो फ्रंट पेज है उसकी प्रिंट आउट करके उसको स्कैन करके आपको वो भी अपलोड करना है। उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट है वो भी आपने अपलोड बनवा लिया होगा और वो भी आपको साथ में अपलोड करना है। ओबीसी और जो पी, पी आई ओ जो कार्ड है वो जो फॉरेनर है उनके लिए होता है, ठीक है। पासपोर्ट, ठीक है, जे, Jee main का जो एडमिट कार्ड है उसका जो वो भी आपको प्रिंट आउट करके आपको अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आईआईटी वाले स्टूडेंट्स के लिए बता रखा है सेम डॉक्यूमेंट्स है, कुछ डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स है वो नहीं है, ठीक है। और एक चीज़ और मैंने आप सभी को बताई थी कि जो आप सीट एलोकेशन और सीट अलॉटमेंट्स वाला जो आपको प्रिंट आउट है वो निकालना है, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताया था आपको, तो वो चीज़ भी आप जरूर निकाल लेना। वो आपको कब जरूरत पड़ेगी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको अपलोड नहीं करना, लेकिन जब आप फिजिकल रिपोर्टिंग करने जाओगे ना तो वहाँ पे वो, वो जरूर मांगेंगे, क्योंकि वो चीज़ एक वेरीफाई है कि आपको सीट अलॉटमेंट आपने चॉइस फिलिंग्स भी की थी और आपको सीट अलॉटमेंट्स भी हुई है, ठीक है। तो वहाँ पे वो चीज़ जरूर मांगते हैं, तो आपको वो भी प्रिंट आउट करके रखना है, ठीक है। तो हम पहले इन चीज़ों के लिए प्रिपेयर हो जाते हैं तो बाद में हमें कोई भी प्रॉब्लम से वो ना हो, तो ये बहुत ही अच्छी बात रहती है। तो इनके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया और I hope आप सभी के डॉक्यूमेंट्स है इनको अपलोड कर दीजिए जल्दी सी, आपको सीट अलॉटमेंट्स हो गई है, ठीक है। अभी आप सोच रहे होंगे कि फ्रीज फ्लोट और स्लाइड ऑप्शन में हम कौन सा सिलेक्ट करें। आपको अगर कॉलेज पसंद है तो फ्रीज ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अगर आपको कॉलेज पसंद नहीं है, आप सोच रहे हो दूसरे कॉलेज के अंदर मेरे को सीट अलॉटमेंट्स हो, तो उसके लिए आप फ्लोट ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अगर आप सोच रहे हो कि कॉलेज अच्छा है लेकिन मेरे को ब्रांच दूसरी चाहिए, तो उसके लिए आप स्लाइड ऑप्शन से वो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके लिए सेपरेट वीडियो आने वाली है, जस्ट ही मैं आपको इसके लिए रिगार्डिंग एक सेपरेट वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, ठीक है।
तो उसके लिए जाइए चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। बेल आइकन अगर आप प्रेस करते हो तो आपको उसकी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जैसे ही अपलोड होगी, ठीक है। तो और भी कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी तरह के अपडेट के साथ। Thank you, keep.